अस्तामलेकम वेलकम तो राकी का किचन आज की वीडियो हमाई बहुत ही दिल्चस्प होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके साथ किचन टिप्स के साथ कुछ ऑनलाइन शॉपिंग करने की टिप्स जो है वो शेयर करूंगी अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करने में काई भी कर लेना है और साथ मैं आपके साथ एक डियाई वायर रेमडी शेयर करूंगी जिसे आप जरूर ट्राइ कीचेगा इसे इस्तमाल करने से आपके हजारों रुपे जो है वो बचेंगे तो चलते हैं अपनी पहले टिप्की वरफ यहां पर मैंने पास सबस मिचे अद करूंगी क्योंकि जब भी हमें ताजा अद्रकलसन चाहिए होता है तो हमें इसे पहले साफ करना पड़ता है चीलना पड़ता है और इतना टाइम हमाई पास नहीं होता तो जल्दी में जब खाना बनाना हो तो आप इस ट्रिक को जरूर ट्राइक कीचेगा आप इस तरह से पहले से ही चौप करके रखें फ्रिज में और ये आपके बहुत ही काम आएगा तो नेक्स ट्रिक की तरफ चलते हैं आज में आपके साथ कोफी बनाने की एक बहुत ही जबरदस्त किपशे करूंगी अगर आप कोफी पीना पसंद करते हैं तो कोफी आप जरूर पिए लेकि कोफी किस तरीके से आपको पीनी है जिसका फाइदा भी आपको हो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो ये बहुत सबरदस्त कोफी है आपने पानी घरम कर लेना है इसमें आपने आदा टी स्पून से भी बहुत कम जो है वो कोफी शामल कर देनी है इसे आपने एक बा है तो अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऑनलाइन चौपिंग के आइडियाज जो के बहुत सबरदस्त है वीडियो को जरूर एंड तक देखे और वीडियो के पसंद आए चैनल को सब्सकाइब और लाइफ करना मत कुई लिएगा तो यहां पर मेरे पास दरास से मै बहुत ही जबरदस्त और कमाल का है और इसकी कॉलिटी भी बहुत ही बहतरी है तो आप देख सकते हैं कि अब इतनी महंगाई हो चुकी है और इतनी रेंच में हमें इतनी अच्छी बैट शीट कहीं से नहीं मिल सकती तो दरास एक बहुत जबरदस्त चॉइस है और अब तो अगर आप उनलाइन चॉपिंग करना चाहते हैं तो मैं एडवाइस करूंगी कि आप दरास से जो है वो शॉपिंग करें तो नेक्स च्रिप चलते हैं अपनी रेमडी की तरफ तो आज की महीं बहुत ही सबदस्त जो रेमडी है इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको इसलिए करेंगे कि हमें इसे बारी ग्रेट करना है ताकि इसका हम जो रस है वो निकाल सके तो देखे मैं इसे ग्रेट कर लिया है तो अब इसका रस जो है वो मुझे चाहिए मुझे आलू नहीं चाहिए बस मुझे सिरफ इसका रस चाहिए तो इसका रस जो है मैं इसे दु है वो मेरे पास से जो है वो आ चुका है अब इसमें में डाल दूँगी आदा टी स्पून कॉफी यह बहुत सबतर स्टिप बन कर त्यार होगी अगर आपको भी डारकर सर्कल का प्रॉब्लम है तो आप इस ट्रिप को जरूर पॉलो कीजेगा यह आपके चंद दिनों में जो ह है वो हाफ टी स्पून शामल कर दिना है और अगर आपके पास ऑल्मेंट आयल ना हो तो आप इसके अंदर ग्लिस्टरिंग भी शामल कर सकते हैं लेकिन ऑल्मेंट हो तो ज्यादा वेतर रहेगा और इसे अब आपको लगाना कैसे है इस तरह से उंगली की मदद से भी आप को लगा कर जो है वो सो सकते हैं अगर नहीं तो आप कोटन की मदद से भी अप्लाइ कर लें वीडियो के पसंद आई हो तो इसे जारा से जारा शेयर करना है लाइक करना है और अगर आप मेरे चैनल पर हैं नए हैं तो आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है मुझे जाज़े दे तब के लिए खुदा हाफीज